हेलो फ्रेंड्स, कई बार बच्चों के अंदर ही छोटी छोटी बच्चों में ही बहुत ज्यादा मोटापी की शिकायत हो जाती है जिसकी वज़ा होती है उनकी ओवर इटिंग, ज्यादा जंक फूड या फिर स्ट्रीट फूड क्योंकि बच्चों की जबान को घर पर बना हुआ हेल्दी खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है और 80% बच्चे बाहर का ही खाना प्रेफर करते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो सारा खाना आपके बच्चों की जुबान के लिए तो अच्छा है लेकिन उनके वजन के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है नेकिन क्या आप जानते हैं कि बच्चों के वजन को बढ़ाने के लिए कई बार उनकी नीद भी जिम्मेदार होती है अगर बच्चे लेट सोते हैं और लेट उठते हैं तो इसकी वज़े से भी उनका वजन बढ़ सकता है बहुत ही सिंपल सी बात है जब बच्चे टाइम टो टाइम सोते हैं और समय से सुभे उठ जाते हैं तो उनका पूरा शेडूल अच्छे तरीके से चल पाता है जिसकी वज़े से वो जब भी खाना खाते हैं या पिर जब भी अपना हुमवक करते हैं तो अपने टाइम को मैनेज करना सीख पाते हैं और अगर वो time को manage करना नहीं सीख पाते हैं तो किसी भी वक्त उन्हे कोई भी भूख लग जाती है और जब भी उन्हें ज्यादा भूख लगती है तो वो ज्यादा खाना खा लेते हैं इसलिए अपने बच्चों को सही टाइम पर सुलाने की और सही टाइम पर उठाने की जिम्मेदारी आपको ही करनी पड़ेगी आप चाहें तो अपने बच्चों के कमरों में अलाम भी सेट कर सकते हैं ताकि आप अपने बच्चों को अच्छे तरीके से प्रॉपर नींद भी दे सकें और उनके मुटापे को भी कम कर सकें। अक्सर एक शोच से पता लगाया गया है कि बच्चों के अंदर मुटापे को कम करने के लिए नींद बहुत ही जरूरी है। अगर आपके बच्चे जल्दी सोजाते हैं और टाइम से अपनी नींद पूरी करते हैं तो वेट लॉग्स करने के लिए काफ एची ट्रिक है। आप चाहें तो बच्चों को हेल्दी खाना खाने के लिए प्रेडित कर सकते हैं और उन्हें बाहर की स्पोर्ट्स एक्टिविटीज को जॉइन करने के लिए भी कह सकते हैं। ऐसा करने से बच्चों के अंदर आप में विश्वास बढ़ता है और बज़न भी संतुलित हो जाता है। इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूज को हमारे साथ शेयर करिए। मेरी ब्यूटी और हेल्स से डिलेटेड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।